नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे कि voltage, करंट, पावर और resistance कैसे कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पर हमने ohms law का formula लिख रखा है। Voltage बराबर होता है करंट I गुणा resistance आर, और पावर बराबर होती है voltage गुणा करंट I. Power के दो फार्मूले और हैं, जैसे पावर आई स्क्वायर आर के बराबर भी होती है और वी स्क्वायर बाई आर के बराबर भी होती है। तो पावर इन तीनों से किसी से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, मगर चूंकि फार्मूले बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो हम सिर्फ ये और ये यूज करेंगे, ये दोनों यूज नहीं करेंगे। अब example के तौर पर हम एक electric iron लेते हैं। इस electric iron में यहाँ पर कुछ डेटा लिखे हैं, छोटे-छोटे हैं, वो नज़र नहीं आ रहे। तो यहाँ पे लिखा है voltage और पावर। क्या लिखा है? Voltage लिखा है 240 वोल्ट और पावर लिखी है 1100 वाट यहाँ पर। अब कैलकुलेशन करने के लिए इसमें देखिए तीन चीज़ें हैं ना, एक दो तीन, तो तीन में से कम से कम दो की वैल्यू मालूम होनी चाहिए, तब हम तीसरी कैलकुलेट कर सकते हैं। इसी प्रकार यहाँ पर भी एक दो तीन में से दो की वैल्यू हमें पता होनी चाहिए, तो हम तीसरा कैलकुलेट कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें पता है voltage और पावर, तो इस इक्वेशन को लें तो हमें खाली voltage पता है, तो हम इससे सॉल्व नहीं कर सकते। इस इक्वेशन को लें तो हमें voltage और पावर, voltage और पावर दो चीज़ें पता हैं, इसलिए हम ये formula use करेंगे। आपको समझ में आ गया ना कि पहले हम ये क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि इसमें दो चीज़ों की वैल्यू पता है तो तीसरा हम पता लगा सकते हैं, इसमें नहीं कर सकते। तो अब हम इस फार्मूले से कैलकुलेट करेंगे। देखिए ये पावर है 1100, पावर 1100 वाट है ना, बराबर voltage, ये वाला formula मैं यूज कर रहा हूँ। Voltage क्या है? 240 वोल्ट, 240 वोल्ट और फिर आई लिखा है। तो इस फार्मूले में हमने P और V की वैल्यू लिख दी, जो कि हमें पता थी, जो कि electrical iron पे लिखी हुई थी, हमने अपनी तरफ से नहीं लिखी हैं। अब आगे बढ़ते हैं।
आप आई क्या हो जाएगा, ये पावर डिवाइडेड बाई voltage, तो ये आ जाएगा 1100 बटा two forty four point five eight ampere. तो इस electric iron में 4.58 Ampere करंट बहेगी अगर 240 वोल्ट की सप्लाई दे तो। ये 1100 वाट कब है? जब voltage 240 दें तो। अगर कुछ और voltage लगाते हैं तो कुछ और पावर होगी। तो अभी कैलकुलेशन हम 240 वोल्ट का कर रहे हैं। तो इस फार्मूले से P और V पता था हमको, तो हमने I calculate कर लिया, इतना आ गया। अब हमारे पास P है, V है और I है। अब इस फार्मूले में हमें V पहले से पता था, I हमें पता चल गया ये, तो हम R की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं ना इस फार्मूले से। तो अब हम ये फार्मूले का प्रयोग करेंगे। ये देखिए, ये voltage 240 वोल्ट, ये I जो हमने कैलकुलेट की 4.58 Ampere और ये R। तो R की वैल्यू क्या आ जाएगी, 240 divided by 4.58 equal to हो गया 52.4। ये वैल्यू R की हम यहाँ लिख देते हैं। तो जो हमारी electrical iron है उसमें voltage और पावर दी थी, इन दो फार्मूलों की मदद से हमने resistance calculate किया। पहले वो formula use किया जिसमें दो की वैल्यू पता थी, उसके बाद हमने ये वाला प्रयोग किया है। तो इस electric iron का resistance है 52.4 ओम, पावर है 1100 वाट और voltage है 240 वोल्ट। अगर 240 वोल्ट देंगे तो इतनी पावर आएगी, दूसरा voltage देंगे तो पावर कम ज़्यादा हो जाएगी। अब हम क्या करते हैं, आपको इस electric iron का resistance एक multimeter से मेजर करके दिखाते हैं, देखते हैं कि 52.4 ओम आता है कि नहीं आता है। ठीक है, देखिए इस multimeter को हमने इस electric iron के प्लग पर लगा दिया है, ये लाइन और न्यूट्रल के बीच में, और यहाँ पे resistance पे हमने सेट कर दिया है इसका स्केल। तो 52.4 ओम दे रहा है ना ये, तो हमारा कैलकुलेशन बिल्कुल सही है। और multimeter भी बहुत अच्छा है। अगर multimeter अच्छा नहीं होता तो रीडिंग थोड़ा सा अलग आती। ये बहुत बढ़िया वाला multimeter है।
अब ये पावर थी 240 वोल्ट पर, लेकिन 240 वोल्ट नहीं आ रहा, मान लीजिए 220 वोल्ट आ रहा है, तो पावर दूसरी आएगी, ये नहीं रहेगी, मगर रेजिस्टेंस वही रहेगा। जो electric iron का रेजिस्टेंस होता है वो वही रहता है। तो हम क्या करते हैं, voltage को 220 वोल्ट लिख देते हैं। जब voltage 240 नहीं रहा तो पावर भी वो नहीं रहेगी, तो इसको हम छुपा देते हैं, छुपा दिया। अब हम 220 वोल्ट पे पावर कैलकुलेट करेंगे। अब देखिए हमें क्या क्या पता है, हमें voltage पता है और रेजिस्टेंस पता है। तो voltage और रेजिस्टेंस इस फार्मूले में लिख सकते हैं हम, तो आई की वैल्यू पता चल जाएगी, वी भी पता है हमें और आर भी पता है, तो हम यूज करते हैं ये formula. ये वी क्या है, 220 बराबर, और आई का आई लिखा रहेगा और आर की जगह 52.4 ओम हमने लिख दिया। करंट कितनी आ गई, 220 बटा 52.4 ओम, ये आ गई 4.2 Ampere. तो अब electric iron में इतनी करंट बहेगी आई, 4.2 Ampere. अब हमें voltage भी पता है, रेजिस्टेंस भी पता है और करंट भी पता है, तो इस फार्मूले से हम पावर कैलकुलेट कर सकते हैं। तो पावर बराबर होता है voltage 220 वोल्ट गुणा करंट आई, आई कितनी आई थी 4.2 Ampere, तो मल्टीप्लाई करने से आ गया 924 वाट। तो 240 वोल्ट अगर दें हम सप्लाई तो 1100 वाट होगा उस electric iron का लोड। लेकिन अगर voltage 240 से 220 हो जाता है तो पावर 1100 से घट करके 924 वाट हो जाएगी। तो देखिए voltage बदल गया तो पावर भी बदल गई, लेकिन रेजिस्टेंस वही है। Electric iron का रेजिस्टेंस नहीं बदलता। जो चीज़ नहीं बदलती पहले वही कैलकुलेट करते हैं, फिर दूसरी चीज़ें कैलकुलेट करते हैं। तो करने का तरीका क्या होगा, पहले formula लिखेंगे, फिर हम ऐसी दो चीज़ ढूंढेंगे जो हमको पता हो, वो हमारे प्रश्न में होगी या हमको पता होगी। तो जब भी आपके पास कोई प्रश्न आए, आप उस प्रश्न में ढूंढिए कि क्या-क्या दिया हुआ है। जैसे यहाँ पे हमें voltage और पावर पता थी, फिर देखेंगे वो दो चीज़ किस फार्मूले में हम लिख सकते हैं, वही formula सेलेक्ट करके तीसरी चीज़ कैलकुलेट हो जाती है। फिर दूसरा formula use करिए।
अभी हमने आपको बताया था कि पहले वो पैरामीटर कैलकुलेट करते हैं जो फिक्स हो, जो चेंज ना हो, तो आपका गलत नहीं होगा। तो हीटर में या electric iron में रेजिस्टेंस फिक्स होता है, गर्म होने पर रेजिस्टेंस थोड़ा सा बदलता है, लेकिन उसको आप फिक्स मान सकते हैं। इसी प्रकार ट्रांसफार्मर में क्या होता है कि जो प्राइमरी और सेकेंडरी में पावर होती है वो बराबर होती है। तो आप ये formula ज़रूर शुरू से यूज करिए कि प्राइमरी की पावर और सेकेंडरी की पावर बराबर हो। अब बल्ब बल्ब पुराने वाले जो होते थे, आजकल वाले नहीं, एलईडी वाले नहीं, पुराने बल्ब की या लैम्प की मैं बात कर रहा हूँ, उसका रेजिस्टेंस उसमें होता तो अंदर रेजिस्टेंस है, लेकिन वो फिक्स नहीं होता। देखिए, मान लीजिए एक हम लैंप लेते हैं 60 वाट का और उसको एसी सप्लाई से लगा दिया, तो जो लैंप की रेटिंग होती है 60 वाट, वो तब होती है जब उसको हम एसी सप्लाई दें। अगर आप ohms law के फार्मूले से कैलकुलेट करिए तो 881 ओम आ जाएगा। लेकिन ये 881 ओम रेजिस्टेंस तब होगा जब इसको हम पावर दें और ये गर्म हो जाए, इतना गर्म हो जाए कि इससे रोशनी निकलने लगे। रोशनी कैसे आती है? उसके अंदर का रेजिस्टेंस या फिलामेंट होता है वो बहुत गर्म हो जाता है, उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाता है, उससे हमें रोशनी आने लगती है। और यहाँ पे हमने दिखाया है कि सप्लाई नहीं दी है, खाली ठंडा लैंप है, तो ठंडे में रेजिस्टेंस कम होगा और गर्म में रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा। हीटर में भी रेजिस्टेंस थोड़ा बढ़ता है, लेकिन थोड़ा सा बढ़ता है। इसका रेजिस्टेंस multimeter से मेजर करें तो बहुत कम आएगा, क्योंकि वो कोल्ड कंडीशन में रेजिस्टेंस होगा, तो आपको मैच नहीं करेगा। आप कहेंगे कि इस रेजिस्टेंस से पावर कैलकुलेट करो तो ये नहीं आती। वो इसलिए नहीं आती क्योंकि ये पावर तब है जब वो रेजिस्टेंस गर्म कंडीशन में है, कोल्ड कंडीशन में वो रेजिस्टेंस नहीं आएगा, रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। इसी प्रकार जो मोटर होती हैं उसमें हम लोड लगाते हैं तो लोड चेंज होता रहता है, उसकी स्पीड चेंज होती रहती है, तो उसका भी कोई पैरामीटर आपको फिक्स पता नहीं होता, आपको सारे कैलकुलेट करने पड़ते हैं। तो ये हमने इसलिए बताया है एक गाइडेंस के लिए कि अगर किसी इक्विपमेंट में कोई चीज़ फिक्स रहे वो पहले आप कैलकुलेट करें तो आपको इजी हो जाएगा। अगर फिक्स नहीं है फिर तो काम कठिन है ही। ये बल्ब का रेजिस्टेंस और कैलकुलेशन मैच नहीं करता, ये बहुत से लोगों ने हमसे पूछा है। अब उनको पता चल गया होगा कि बल्ब का रेजिस्टेंस कोल्ड और हॉट कंडीशन में अलग-अलग होता है, इसलिए मैच नहीं करता।
यहाँ हमने दो सर्किट दिखाए हैं, दोनों में लोड हंड्रेड ओम लगा है, रजिस्टर लगा है हंड्रेड ओम का। सप्लाई voltage सौ वोल्ट है यहाँ भी और यहाँ भी। फर्क है कि यहाँ पे एसी सप्लाई है और यहाँ पर डीसी सप्लाई। तो आई क्या आएगा? Voltage divided by resistance. Voltage है सौ वोल्ट, रेजिस्टेंस है हंड्रेड ओम, तो सौ बाई सौ वन Ampere आ गया। तो यहाँ वन Ampere करंट बहेगी। ये जो formula है एसी और डीसी दोनों के लिए है, अगर रेजिस्टेंस है तो। इसी प्रकार पावर कितनी आएगी? V into आई, यही होता है ना पावर का formula. Voltage है सौ वोल्ट, करंट है एक Ampere, तो मल्टीप्लाई होके हंड्रेड वाट आ गया। तो यहाँ पे हंड्रेड वाट लॉसेज होंगे, यहाँ करंट वन Ampere होगी, एसी हो या डीसी हो, अगर रेजिस्टेंस है तो। लेकिन अगर रेजिस्टेंस नहीं है, एल या सी लगे हैं, तो डीसी और एसी में करने का मेथड अलग होता है। अब आज यहीं समाप्त करते हैं।